हाय गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं अंकुरित काले चने का बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी चटपटा नाश्ता। इस नाश्ता को बनाने के लिए सबसे पहले आपको काला चना भिगा करके अंकुरित कर लेना है। तो आप सभी को पता होगा कि अंकुरित काला चना जो है आपके सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। काफ़ी लोग सुबह-सुबह जो है इसे खाते हैं, लेकिन काफ़ी लोग इसे पसंद नहीं करते हैं खाना। तो अगर आप उन्हें इस तरीके से नाश्ता बना के देंगे ना तो सभी को खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा और सारे पोषक तत्व भी मिल जाएंगे। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करेंगे। सबसे पहले हमें काले चने को ग्राइंड करना है, तो ग्राइंडिंग जार में डाल दीजिए। उसके बाद इसमें ऐड करिए चार पांच लहसुन की कलियां, क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है। साथ में दो हरी मिर्ची डाल देंगे, बड़े टुकड़े में मैंने यहाँ पर काट लिया है। साथ में यहाँ पर डालिए एक चम्मच साबुत धनिया। इसी के साथ यहाँ पर आधा चम्मच सौंफ ऐड करेंगे। सौंफ का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा इस नाश्ते में, तो आप ज़रूर यूज़ करिएगा। इसी के साथ आधा चम्मच साबुत जीरा ऐड करेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे हाफ कप पानी। तो ध्यान रखिएगा पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है ताकि अच्छी तरह से ग्राइंड हो जाए, ग्राइंड करने में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो बढ़िया से कैप लगाइए, इसे आप ग्राइंड करके तैयार कर लीजिए। ग्राइंड करते समय आप ध्यान रखिए कि आपको इसे दरदरा ग्राइंड करना है। जैसे कि ये देखिए मैंने ग्राइंड किया हुआ है। जब ये हल्का दरदरा ग्राइंड करोगे ना आप तो बहुत ज़्यादा टेस्टी नाश्ता बन करके तैयार होता है। फिर हम ऐड करेंगे इसमें थोड़ा सा प्याज बारीक चॉप की हुई। इसी के साथ इसमें थोड़ा सा हरा धनिया बारीक चॉप करके ऐड करेंगे। और फिर इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच हल्दी पाउडर। ध्यान रखिएगा कि मेरा चम्मच छोटा है। इसी के साथ इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और साथ में एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर भर करके यूज़ करेंगे। नाश्ता थोड़ा स्पाइसी रहेगा ना तो खाने में ज़्यादा टेस्टी लगेगा। इसी के साथ अपने नाश्ते को खट्टा फ्लेवर देने के लिए दो चम्मच अमचूर पाउडर ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर नींबू का रस यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें हम ऐड करेंगे मैगी मसाला, जिससे कि और भी ज़्यादा टेस्टी आपका ये जो है नाश्ता बन करके तैयार होगा। तो आधी पैकेट जो है मैगी मसाला यूज़ किया है मैंने और साथ में एक चम्मच भर करके काला नमक ऐड करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम सफ़ेद रेगुलर नमक यूज़ करेंगे। अपने स्वाद के अनुसार आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब आप चाहो तो इसे ऐसे ही मिक्स करके बना सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इस नाश्ते को फ्राई करते समय फटेगा बिल्कुल भी नहीं। लेकिन अगर आप इसे बाइंडिंग के लिए जैसे ज़्यादा गीला लग रहा हो, क्योंकि ग्राइंड करते समय पानी का यूज़ किया गया था ना, इसलिए अगर आपको ये गीला लगे तो आप यहाँ पर थोड़ा सा चावल का आटा, सूजी या फिर मैदा या गेहूं का आटा यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास यहाँ पर अरारोट रखा है तो उसका भी यूज़ किया जा सकता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक चम्मच अरारोट यूज़ किया हुआ है, जिससे कि और ज़्यादा ये क्रिस्पी बनेगा। सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद हमें नाश्ता बनाना शुरू करना है। तो अपने हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए ताकि आराम से आप नाश्ता बना पाएँ। तो छोटे छोटे यहाँ पर हम टिक्की के आकार का गोल गोल बना करके तैयार करेंगे। जैसे कि ये देखिए बनाया हुआ है मैंने, आप भी ऐसे ही बना करके तैयार कर लीजिए। उसके बाद इसे फ्राई करने के लिए ऑयल में डाल देंगे। तो ध्यान रखिएगा कि एक बार बना करके रखना नहीं है, एक एक ठो बनाइए और ऑयल में डालते जाइए। कलछी से अलट पलट करते हुए चार पाँच मिनट में आपका ये नाश्ता फ्राई हो जाएगा। जैसे ही इसका कलर डार्क गोल्डन या लाइट ब्राउन कलर आ जाए ना, तब आप समझिए कि आपका नाश्ता अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। जैसे कि ये देखिए लाइट ब्राउन कलर दिख रहा है। इसे हम ऑयल से बाहर निकाल लेते हैं। जो बचा हुआ है अभी ये अच्छे से पका नहीं है तो इसे भी हम अच्छे से पहले पका लेंगे। उसके बाद इसे भी ऑयल से बाहर निकालेंगे और गर्मा गर्म अपनी मनपसंद चटनी या फिर चाय के साथ सर्व करेंगे। उम्मीद करती हूँ कि रेसिपी आप लोगों को पसंद ज़रूर आई होगी। वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.